एक आम इंसान का सपना होता है कि उसका अपना एक घर हो। उसके लिए वो अपने मेहनत की पाई पाई जोड़ता है और घर का काम शुरू कर देता है, पर उसे पता नहीं होता है कि उसको घर बनाने के लिए कितना खर्च आने वाला है। तो चिंता मत कीजिए, इसके लिए हम हैं ना। घर बनवाते समय जो पहला स्टेप आता है वो होता है आपका प्लिंथ लेवल। अब ये जो प्लिंथ लेवल होती है, इस लेवल तक आने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है, इसके बारे में आपको एक टेंटेटिव आइडिया होना चाहिए, जिसके चलते आप अपने पैसे का अरेंजमेंट कर सकते हो और आपका काम जो है प्लिंथ लेवल तक होने तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती है। अक्सर ही आपने देखा होगा कि लोगों के घर के काम जो है प्लिंथ लेवल तक आने के बाद रुक जाते हैं। इसका मुख्य कारण यही होता है कि उन लोगों को प्लिंथ लेवल को कितना खर्च आता है इसके बारे में पहले पता नहीं होता और पूरा पैसा जो है वो अपने प्लिंथ लेवल में खर्च कर देते हैं, क्योंकि शुरुआत में बहुत ज्यादा जोश होता है जो कि प्लिंथ का काम करते करते खत्म हो जाता है। ऐसा आपके साथ ना हो, इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको प्लिंथ लेवल तक कितना खर्च आने वाला है, जिससे कि आपके घर का काम जो है वो बिना रुके कंप्लीट हो पाए। तो इसके लिए हमने दो तीन चीजें कंसिडर की है। और चाहे आपका घर हजार square feet हो, साढ़े सात सौ square feet हो या फिर पांच सौ square feet हो। अब जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हो कुछ इतने लेवल तक, अब जैसा कि आप अगले इमेज में देख रहे हो यहाँ पर ब्रिक वर्क जो है जमीन लेवल से साढ़े तीन फीट तक ऊंचा लिया गया है, जो कि एक्चुअल प्लिंथ लेवल है। तो ये एक्चुअल प्लिंथ लेवल तक आपको कितना खर्च आएगा ये हम आज के वीडियो में देखेंगे। तो इसके लिए हमने कुछ चीजें कंसिडर की है। सबसे पहली चीज ये आ जाती है कि जो आपके घर का एक्सकेवेशन होगा, यानी कि जो खुदाई का काम होगा वो चार फीट तक होगा, और जो प्लिंथ की हाइट होगी यानी कि जो ब्रिक वर्क होगा पीसीसी लेवल तक, यानी कि जैसे कि आप अगले इमेज में देख रहे हो यहाँ पर ये जो जमीन लेवल से पीसीसी लेवल तक जो आपका काम होगा वो साढ़े तीन फीट तक होगा। और जो आपकी दीवारें होंगी वो नौ इंच मोटी होंगी, जो बीम लिए गए हैं वो नौ इंच बाय पंद्रह इंच के हैं। उसके बाद में आपके घर के लिए बारह से लेकर चौदह कॉलम जो है उन्हें कंसिडर किया गया है। उसके बाद में इस प्लिंथ में आपको फिलिंग मटेरियल तो डालना पड़ेगा, जैसा कि ये जेसीबी डाल रहा है, और उसके बाद में आपको कॉम्पैक्शन करना पड़ेगा। याद रखिए ये जो डेटा हम ले रहे हैं शुरुआत में हम एक हजार square feet के हिसाब से ले रहे हैं। उसके बाद में आपको सोलिंग करनी पड़ेगी और सोलिंग होने के बाद आती है आपकी पीसीसी। पीसीसी होने के बाद आपके घर का काम आराम के साथ कंप्लीट हो जाएगा। पर उससे पहले आपको ये चीज जरूर करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर करना है। तो इन सभी चीजों को कंसिडर करने के बाद अगर आपका घर एक हजार square feet है तो आपको एक हजार square feet के लिए लगभग तीन लाख से लेकर साढ़े तीन लाख रुपए तक खर्च आ सकता है प्लिंथ लेवल तक। अब आप यहाँ पर कहेंगे कि मेरा घर तो साढ़े सात सौ square feet है तो मुझे कितना खर्च आएगा, तो आपको दो लाख पचास हजार से लेकर दो लाख पचहत्तर हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। अगर किसी का घर पांच सौ square feet है तो उन्हें एक लाख पचहत्तर हजार से लेकर दो लाख रुपए तक खर्च आ सकता है। याद रखिए ये जो मैंने आपको अमाउंट बताई है ये एक टेंटेटिव आइडिया आने के लिए है, आपका खर्च इससे कम या फिर ज्यादा हो सकता है। प्लिंथ का कॉस्ट वैसे तो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड होता है, जैसे कि एक्सकेवेशन, उसके बाद में आपकी प्लिंथ की हाइट, कॉलम्स, नंबर ऑफ फुटिंग्स, उसके बाद में आपके यहाँ पर मटेरियल के क्या रेट है, लेबर के क्या रेट है, इन सभी चीज़ों के ऊपर डिपेंड होता है कि आपको प्लिंथ लेवल तक कितना खर्च आ सकता है। तो ये जो मैंने आपको अमाउंट बताई है इससे थोड़ा कम या फिर ज़्यादा हो सकता है। पर देखिए दोस्तों, अगर आपको एक टेंटेटिव आइडिया होता है, ऐसे वक्त में आप अपने बजट का प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन कर पाते हो। ये चीज़ जरूर कंसिडर कीजिए कि ये जो खर्च मैंने आपको बताया हज़ार square feet का, इससे अगर आपका प्लिंथ का एरिया पाँच दस square feet कम या फिर ज़्यादा है तो आप उसे जोड़ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर आपका घर तीस बाई तीस है, बत्तीस बाई तैंतीस है, ऐसे वक्त में भी आप इस खर्च को कंसिडर कर सकते हो। और यहाँ पर और एक इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको देना चाहूँगा। याद रखिए, जितना आपका प्लिंथ का एरिया बढ़ता जाएगा उतना ही आपका प्लिंथ का तो कॉस्ट बढ़ेगा, साथ में ही आपके घर बनाने का कॉस्ट भी बढ़ेगा। तो इस वजह से पूरे घर का जो एरिया होता है उसका भी आइडिया एक बार जरूर ले लीजिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पूरा पैसा आपका जो है प्लिंथ लेवल करते करते ही खत्म हो गया। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप जरूर ध्यान में रखिए। देखिए दोस्तों, अगर आपको प्लिंथ लेवल तक के कॉस्ट का आइडिया होता है, ऐसे वक्त में आप पैसे के अरेंजमेंट प्रॉपर तरीके से कर पाते हो। मैं आशा करता हूं कि इससे आपको आपके घर बनाने में थोड़ी बहुत मदद मिल सके। अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।